हेलो फ्रेंड्स, welcome और welcome back to my channel BR fashion. और आज के इस वीडियो में मैं धागे का इस्तेमाल करके कुर्ती में सुंदर सा डिज़ाइन बनाऊंगी। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने ये पेपर बुकरम ली है और इस बुकरम की चौड़ाई 14 इंच है और लंबाई भी 14 इंच है। और मैंने इस पे नेक भी ड्रॉ कर लिया है। नेक की चौड़ाई 6 इंच है और नेक की लंबाई भी 6 इंच है। तो इस तरह से मैंने इस पे नेक ड्रॉ कर लिया है और उसके बाद मैंने कुर्ती कट करके रखा है। और अब पेपर बुकरम को कुर्ती की उल्टी तरफ आयरन से चिपका लेंगे। तो मैंने बुकरम को कुर्ती की उल्टी तरफ आयरन से चिपका लिया है और उसके बाद मैं इस पे डिज़ाइन क्रिएट करूँगी। तो अब मैं इसके सेंटर से लाइन ड्रॉ कर रही हूँ और उसके बाद इस लाइन से थोड़ी दूरी पर मैं और लाइन बना रही हूँ। और अब इस तरफ भी ऐसे ही लाइंस ड्रॉ कर लेती हूँ। तो इस तरफ भी मैंने लाइंस बना ली है। और उसके बाद मैंने यहाँ कार्डबोर्ड से पत्ते की शेप कट की है और अब मैं इस पत्ते को यहाँ इन लाइंस के ऊपर ट्रेस करूँगी। तो अब पत्ते को इस लाइन के ऊपर ट्रेस करूँगी और उसके बाद 2 से 2.5 इंच की दूरी पर हम आगे पत्ते को ट्रेस करते जाएंगे इस तरह से। तो इस तरह से मैंने सभी लाइंस के ऊपर पत्ते को ट्रेस कर लिया है और अब मैं इस डिज़ाइन को मशीन से बनाकर दिखाती हूँ। तो डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ एंकर थ्रेड लिया है और अब मैं इस थ्रेड को बॉबिन में भरूँगी। तो एंकर थ्रेड को मैंने बॉबिन में भर लिया है और उसके बाद मैं बॉबिन केस ले रही हूँ और अब बॉबिन केस में धागे को फिट कर लेंगे। तो एंकर थ्रेड बहुत आसानी से बॉबिन केस से निकल रहा है और अगर बॉबिन केस से धागा निकलने में कोई दिक्कत हो तो आप बॉबिन केस के इस नट को थोड़ा सा ढीला कर लें, तो इससे धागा आसानी से निकल जाएगा। तो मशीन में बॉबिन केस से मैं एंकर थ्रेड यूज़ करूँगी और ऊपर की तरफ मशीन में मैं ये सिंपल थ्रेड यूज़ करूँगी। तो अब मैं इन धागों को मशीन में फ़िट कर लेती हूँ।
फ्रेंड्स, ये एक सादा सिलाई मशीन है और सिलाई चलाने से पहले आप स्टिच रेगुलेटर को 4 नंबर पर सेट कर लें। और अब कपड़े पर जो डिज़ाइन बनाया है उस पर सिलाई चलाएंगे। तो सबसे पहले मैं इस लाइन के ऊपर सिलाई चलाऊंगी। तो सिलाई यहाँ लाइन के थोड़ा ऊपर से लगाना शुरू करेंगे। तो यहाँ लाइन के साथ में पत्ते भी कनेक्ट हैं, तो हम सिलाई को पत्ते की तरफ घुमाएंगे और लाइन के साथ साथ पत्ते पर भी सिलाई लगाते जाएंगे। तो यहाँ सीधी तरफ से धागा निकला हुआ है, तो इसे अब ठीक करेंगे। तो अब उल्टी साइड पे जो थ्रेड है उसे ऊपर की तरफ थोड़ा खींचेंगे, जिससे सीधी तरफ की थ्रेड उल्टी तरफ आ जाएगी। और अब दोनों थ्रेड को अच्छे से बांध देंगे।
और अब सीधी तरफ से लाइन अच्छा लग रहा है। और अब हम बाकी लाइंस के ऊपर भी ऐसे ही सिलाई लगा लेंगे। तो मैंने सभी लाइंस के ऊपर सिलाई लगा ली है और अब मैं आपको इसे सीधी तरफ से पलट कर दिखाती हूँ। तो सीधी तरफ से डिज़ाइन ऐसा दिख रहा है और डिज़ाइन के ऊपर बहुत सफाई से सिलाई लगी हुई है। और उसके बाद मैं ये लेस का टुकड़ा ले रही हूँ और इसे मैंने अपने पुराने कपड़े में से निकाला है, तो इसलिए ये थोड़ा सा पुराना लग रहा है। और इस लेस में ये छोटे छोटे फ्लावर्स बने हैं, तो इन फ्लावर्स को मैं डिज़ाइन बनाने में यूज़ करूँगी। तो अब मैं इन फ्लावर्स को कट करके निकाल लेती हूँ। मैंने फ्लावर्स को कट करके निकाल लिया है, लेकिन यहाँ फ्लावर के किनारे पर छोटे छोटे धागे निकले हुए हैं, तो इसे हम ठीक करेंगे। तो अब मैं माचिस ले रही हूँ और अब फ्लावर के किनारे पर जो धागे निकले हैं उसे आग से जला लेंगे। तो फ्लावर के किनारे पर जो धागे निकले थे मैंने उन्हें जला लिया है और अब ये फ्लावर अच्छा लग रहा है। और मैंने लेस में से ये पत्ते भी कट करके निकाल लिए हैं। और अब मैं ये फ्लावर ले रही हूँ और अब इन फ्लावर को यहाँ लाइन के बीच में जो खाली जगह हमने छोड़ी थी वहाँ पे रखेंगे और स्टिच करेंगे। तो फ्लावर को स्टिच करने के लिए मैंने सुई धागा लिया है। धागा मैंने यहाँ वाइट कलर का लिया है।
तो लाइंस के ऊपर मैंने फ्लावर स्टिच कर लिया है और यहाँ लाइन के आखिरी में मैंने ये पत्ता भी स्टिच कर लिया है जिसे मैंने लेस में से कट किया था। और उसके बाद मैंने यहाँ नेक तैयार करके रखा है। नेक की चौड़ाई 6 इंच है और नेक की लंबाई भी 6 इंच है। जैसे मैंने कुर्ती पे नेक ड्रॉ किया था, इस नेक को मैंने बिल्कुल वैसे ही बनाया है। और अब मैं इस नेक को कुर्ती में स्टिच कर लेती हूँ और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो कुर्ती के ऊपर मैंने नेक बना लिया है और नेक पे मैंने वाइट कलर की पाइपिंग भी लगाई है। आप चाहें तो पाइपिंग लगा सकते हैं या इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे नेक बना लिया है। और उसके बाद मैं ये सिल्वर कलर की स्टोन्स ले रही हूँ, इसे मैं डिज़ाइन के ऊपर चिपकाऊंगी। इसे चिपकाने के लिए मैं फैब्रिक ग्लू यूज़ करूँगी। तो इस तरह से मैंने डिज़ाइन के ऊपर स्टोन्स चिपका लिया है और अब ये डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन बहुत सुंदर लग रही है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। और I hope कि आपको ये डिज़ाइन पसंद आया होगा। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आप आगे भी इसी तरह designs के वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। And thanks for watching this video.